हाई गाईज मैं जबी भी लो फील करती हूँ या डिप्रेशन सा फील होता है मैं चुप चाप एक खूमने का प्लैन बना देती हूँ आप लोग ऐसे सिचुवेशन में क्या करते हूँ कमेंट करके बताना तो आज हम जा रहे कसोली हिमाचल प्रदेश मैं अभी चंडीगर रहती हूँ और यहां से कसोली की डिस्टंस है वन आउर तो संडे बारा बज़े घर से निकली और अभी एक बज़ रहे मैं कसोली पहुंच चुकी हूँ ये मेरा होटेल के सामने का लोकेशन है अगर आप लोग को ये होटेल अच्छा लगा हो तो नीचे कमेंट करना मैं इसके बारे में भी अच्छे से एक विडियो बनाऊंगी अभी सेप्टेंबर है ओफ सेजन चल रहा है इसलिए हमें ये सूट ओनली ट्वेंटी फाइव हन्रेट में मिला है येस तो होटेल में बैक बडोरा लगके मैं निकल गई हो माल रोड की तरफ क्योंकि मैंने सुना था यहां का माल रोड बहुत क्यूट है और यहां पे बहुत अच्छे अच्छे पहारी खाना मिलता है येस मैं इस कैफे में जा रही हूँ ये कैफे है रूदर कैफे कसॉली माल में हो सके तो यहां का खाना जरूर ट्राइ करना मैंने रैंडम ली ट्राइ किया था और मुझे बहुत अच्छा लगा था स्पेशली यहां का पिज़ा सूप और मोमोज मा कसम बाई गॉड ऑसम प्राइस भी रिजनेबल था यह कॉफी एटी रुपीज की थी लेकिन भढ़के थी और पेट भढ़ गया गाईस भाई मैं तो एक फूडी हूँ तो जहां पे भी मैं जाती हूँ पेट भढ़के वहां क स्पेशल खाना जरूर ट्राइ करती हूँ तो पेट पुजा करने के बाद थोड़ा टहल लिया इधर उधर उसके बाद मैं जा रही हूँ अपने रूम पे रेस्ट करने और रूम से ये बैलकनी और बैलकनी का वियू देखो काईस ये होटल मस्ट ट्राइ करना यार कभी भ थोड़ा पकोरी और चाय ओर्डर करूंगी आप लोग पाहरों में जाते हो तो मतब क्या-क्या ट्राइ करते हो जरूर कमेंट करके बताना तो नेक्स डे हो गया भाई सुबह उड़ गई मैं थोड़ा मेकप विकप कर लिया हलका फुलका और थोड़ा घूमने के लिए बाह 24 आवर्स का था यह ट्रिप पर मैं जो डिटॉक्स हुई इस ट्रिप से और एनर्जी लेवल जो हाई हुआ बाई गॉड़ गाईज आम सो हैपी आम फिलिंग सो गुड राइट नाउ तो चलो गाईज चंडिगर की तरब बापस चलते है रस्ते में तो रमेगी तो ट्राइ बाटनाथ टेंपल यह भी बहुत अच्छे हाइट पर है और बहुत सुन्दर है तो गाईज यह थी मेरी छोटी सी कसोली ब्लॉग और यह वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगे या फर्दर आप और भी अच्छे अच्छे वीडियो देखना चाहो तो मुझे सब्सक करो और बेल बटन को क्लिक करना मत भूलना बाबाई एवरिवान